अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे वेब स्क्रेपर ऐप को, जो कि स्टॉक मॉनिटरिंग सॉफ्टवेयर है। हमें ज़रूरत इसकी है पड़ती है क्योंकि हम अगर रिटेलर से सोर्सिंग कर रहे हैं तो हमें लाजमी ये सॉफ्टवेयर चाहिए होगा, ताकि हम जैसे वॉलमार्ट है या सैम्स क्लब है या जो भी इनके यू आर एल्स हैं, ताकि ये स्टॉक मॉनिटर कर सके। तो ये लेफ़्ट साइड पर वॉलमार्ट ऑलरेडी आ रहा है क्योंकि हमने मर्चेंट्स में इसको ऐड कर रखा है। मर्चेंट्स की वीडियो देख लें अगर आप चाहें तो, और मर्चेंट्स कैसे ऐड करते हैं वेब स्क्रेपर ऐप में सेल्स टैक्स वगैरह। तो वॉलमार्ट का ये टैब हमने इनेबल कर रखा है क्लिक करके, ताकि यहाँ से आप ऐड सिंगल आइटम का बटन प्रेस करेंगे और यहाँ पर आप दो तीन चीज़ें सिर्फ ये आपसे पहले तो मांगता है, जिसमें सबसे पहले यूआरएल है। यूआरएल ये आपका सोर्स का यूआरएल है, नीचे उसके एसिन है जो Amazon का होगा, और फिर एसकेयू है जो आपने Amazon पे बना रखा है। तो हमने ये एक आइटम उठा ली है टेम्पररी डेमो पर्पस के लिए। ख़याल रहे कि ये ख़याल रहे कि ये आइटम जो है वो इलेक्ट्रॉनिक्स है और मैं रेकमेंड नहीं करता इलेक्ट्रॉनिक्स को। तो इस आइटम का आपने जो है वो एसिन उठाना है और Amazon पे सॉरी वेब स्क्रेपर ऐप में यहाँ पेस्ट कर देना है, ठीक है। इसी तरीके से आपने एस यू आर एल वॉलमार्ट से उठाना है। ये वॉलमार्ट की साइट भी मैंने ओपन कर ली है और वॉलमार्ट का जो पूरा यू आर एल है वो आपने कॉपी कर लिया और इसके यहाँ यू आर एल की फील्ड पे आके पेस्ट कर दिया। अब इसमें काफ़ी सारी चीज़ें आ रही हैं जो एक्स्ट्रा भी हैं, तो चाहें तो आप रिमूव भी कर सकते हैं, वरना छोड़ दें, कोई फ़र्क इतना इससे पड़ता नहीं है, वो खुद ही भी रिमूव कर देता है। जैसे ये आईडी आ रही है बीच में, उसके बाद क्वेश्चन मार्क के बाद फजूल चीज़ें थी जो हमने हटा दी हैं, ठीक है। अच्छा, एस के यू जो होता है वो नॉर्मली जैसे मैंने पहले भी जिक्र किया है दूसरी वीडियोस में, डब्ल्यू एम का मतलब है वॉलमार्ट, ये हम रखते हैं और डैश डाल दिया। अब इसके आगे हमें वॉलमार्ट की वो प्रोडक्ट की आईडी चाहिए जो कि हम यहाँ से उठा सकते हैं, कॉपी करेंगे यहाँ से, और अगर आप चाहें तो जब इसको वॉलमार्ट पर सर्च करेंगे तो ये आपको यही एग्जैक्ट प्रोडक्ट वापस फ़ौरन मिल जाएगी, ठीक है। तो ये आईडी हमने यहाँ डाली। ये, अच्छा, ये चीज़ का ख्याल रहे कि ये आइटम पहले से Amazon पे एडेड है और यहाँ आइटम ऐड करने का मतलब ये हरगिज़ नहीं कि ये Amazon पे भी ऐड कर रहा है, ये सिर्फ वेब स्क्रेपर में ऐप हो रहा है, ऐड वेब स्क्रेपर ऐप में ऐड हो रहा है, ठीक है। अब आप देखेंगे कि ये आउट ऑफ स्टॉक के टैब में आ गया है यहाँ पे इस वक्त, और ये आइटम को इस वक्त ये फौरी तौर पे आपके Amazon पे भी ज़ीरो क्वांटिटी कर देगा क्योंकि ये स्कैन करेगा पहले इसको। स्कैन करने में इसको कभी एक घंटे से लेके तीन घंटे तक लग सकते हैं क्योंकि ये आ, इनके सर्वर्स के जो क्राउलिंग के मामलात हैं वो उसके हिसाब से चलता है। तो आपको एसिन और एस के यू ये दिखा देगा यहाँ पर, और बाकी चीज़ें जो हैं वो इस वक्त जैसे प्राइसेस जो है वो ज़ीरो आ रहे हैं, शिपिंग वगैरह, प्रोडक्ट का नाम वगैरह कुछ भी नहीं आ रहा क्योंकि इसने अभी तक स्कैन के इसको नहीं किया है।
लिहाजा ये इंफॉर्मेशन इस वक्त इसमें पेंडिंग है। अब आप चाहें तो आप इसको एडिट कर सकते हैं। यहाँ पे बटन है एडिट का, जब एडिट करेंगे तो एडिट की इन्फॉर्मेशन आपके सामने है। प्रोडक्ट नेम आपसे पूछता है, लेकिन आपको देने की ज़रूरत नहीं है, ये खुद ही उठा लेगा Amazon से। जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं इसमें दो हैं, वो हैंडलिंग टाइम है। हैंडलिंग टाइम ज़ीरो दिखा रहा है। ये जब मर्चेंट्स हम ऐड करते हैं तब जो हैंडलिंग टाइम हमने डिफ़ॉल्ट रखा था ये वही इसमें भी अप्लाई करेगा ऑटोमेटिकली, बेशक यहाँ पे ज़ीरो दिखा रहा है। अगर आपकी कोई ऐसी आइटम है जिसमें पाँच दिन से भी ज़्यादा लगना है या कम लगना है तो आप यहाँ पे इसको ओवरराइट अलबत्ता करा सकते हैं। तो जो आप इसमें असाइन कर देंगे यहाँ इस आइटम पे, फिर इस आइटम के लिए हैंडलिंग टाइम वही रहेगा। तो मिसाल के तौर पे अगर आपने तीन दिन कर दिया या छः दिन कर दिया, सात दिन कर दिया, तो वो हैंडलिंग टाइम इस आइटम के ऊपर अप्लाई हो जाएगा। ये वेब स्क्रेपर ऐप आपके Amazon को अपडेट कर देगा। तो इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखें। इसके बाद नेक्स्ट है आपके पास मल्टीपैक क्वांटिटी। मल्टीपैक क्वांटिटी का मतलब ये होता है कि आपने अगर Amazon सॉरी वॉलमार्ट से कोई ऐसी आइटम उठाई है जो जो आपको दो पैक खरीदने हैं। बाज़ औक़ात होता है आप जैसे for example dish wash soap है फॉर एग्जांपल, और आप Amazon पे टू पैक बिक रहा है और आपको वॉलमार्ट पे सिंगल पैक मिल रहा है, तो आप फिर यहाँ पे टू क्वांटिटी कर देंगे मल्टी पैक की, ताकि वो वॉलमार्ट की आइटम की दो पैक की क्वांटिटी को जो है उसके प्राइस उठा के यहाँ पे एडजस्ट करेगा और इसी तरीके से कॉस्ट बना के वो इस इन्फॉर्म को भी सेंड करेगा। तो लाजिम है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसा ना हो कि ये आप अगर आप ये चीज़ भूल जाते हैं करना तो फिर ये आपकी कॉस्ट के अंदर गड़बड़ हो जाएगी और अल्टीमेटली आपका नुकसान हो जाएगा। क्योंकि Amazon पे अगर दो पैक या तीन पैक या चार पैक की लिस्टिंग बनी हुई है तो लाजमी है कि आप उस उतनी ही पैक की क्वांटिटी फिर यहाँ डिफाइन करें, ताकि इन एज लॉन्ग एज के वॉलमार्ट के ऊपर वो सिंगल पैक में हो, तो फिर उसी हिसाब से जो है यहाँ पे वो अप्लाई करेगा, कैलकुलेट करेगा उसकी कॉस्ट। अगर वॉलमार्ट पे भी उतनी ही पैक की क्वांटिटी है जितनी वॉल Amazon पे बिक रही है, तो फिर आपको यहाँ कुछ भी देने की ज़रूरत नहीं है, इसको फिर आप खाली छोड़ दें या जो ज़ीरो आ रहा है बस उसको वैसे ही रहने दें, ठीक है। जब ये आप अप्लाई करेंगे, सबमिट करेंगे, तो ये इंफॉर्मेशन आपकी सेव हो जाएगी और अल्टीमेटली ये कुछ देर में, जैसा मैंने बताया कि ये स्कैन करके आपकी प्रोडक्ट को जो है वो लाइव कर देगा। जब ये <clears throat> आइटम आपका स्कैन हो जाएगा तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ जो पहला टैब आ रहा है ओके प्रोडक्ट्स में, जिसमें ज़ीरो लिखा हुआ है इस वक्त, वहाँ पर वो आपकी प्रोडक्ट लिस्ट कर देगा और उसमें प्रोडक्ट का नाम भी आ जाएगा, प्राइसेस भी आ जाएंगे, शिपिंग वगैरह सारी तमाम इन्फॉर्मेशन वो लेकर खुद ही आ जाएगा, क्योंकि वो स्कैन करेगा ओरिजिनली उसको।